आज की वीडियों अपनी न्यू प्लेलिस स्टार्ट करने वाले है अब्जेक्ट ओर्येंटिट प्रोग्रामिंग विद जावा सब्जेक्ट की बेसिकली एकट्व उनिवर्स्टी का बीटेक का सेकिंड यर का सब्जेक्ट है फोर सेम में CS, IT and जितनी भी उसकी allied branches है सब स्टुएंट्स कोई सब्जेक्ट पढ़ना है इसका सब्जेक्ट ओर्ट होने वाला BCS403 न्यू स्लेबस एड हुआ है बिल्कुल न्यू सब्जेक्ट एड हुआ है एंड सब्जेक्ट का इंट्रोडेक्शन वीडियो रहेगी यह वाली इसमें हम बेसिकली सब्जेक्ट क्या-क्या कवर करने वाला वह देखेंगे हम एंड ओवरल आपका ये दो कॉंसेप्ट पर डिपेंड है पहला उप्स कॉंसेप्ट डवल ओप्जेक्ट ओरिंट पूरी है उसको हम देखेंगे एंड हमारे स्लेवर्स का भी पार्ट है इस्त्री ऑफ जावा एंड ऊप्स की जितने भी कॉंसेप्ट है वह भी कवर करेंगे बैसिकली ऊप्स होता क्या यह कैसी टेक्नलोजी है जो सौफ्ट्वेर मेधिडोलोजी को यूज करके उसके डेव करना बस आपको पूरी प्लेलिस फ्री ऑफ कउस्स मिलेगी डेटेल प्लेलिस एक्स्प्लेशन रहेगा इसका तो आज के इस वीडियो में स्लेबस का पार्ट कवर करेंगे स्लेबस का इंट्रेक्शन देंगे क्या क्या आपको पढ़ना है बर्च रेकिशाइब तो स्टार्ट करते हैं पहली इंट से उससे पहले मैं आपको बताया Ground róż कि यह जो सब्जेक्ट है इस अपको काफि इंपर्टն सब्जेक्ट है यह को गया काफि hun के इंपर्टेंश होता कि सब्जेक्ट का कि इंपर्टेंस है और अ one more thing आपका 70 marks का theory का इसमें exam आएगा स्टार्ट करते हैं उनित नमबर 1 से तो यूनित नमबर 1 में basically आपको introduction पढ़ना किसका जावा का जावा का introduction इसकी history है काफी interesting story है इसकी history की जावा को में क्यों पढ़ना है इसकी features और इसकी environment इन सब बारे में हम पढ़ रहे होंगे next इसकी syntax है जावा की वह हम देखेंगे then most important अपने object oriented programming इसके जितने भी pillars है class, object, inheritance and encapsulation, polymorphism, abstraction तो इन सब चीजों को हम अच्छे से पढ़ेंगे बागी packages के एक छोटा सा part है वो भी cover करेंगे इस सब चीजों को पढ़ेंगे और input output के जो भी basics है जावा की वह हम पढ़ेंगे multi threading इसकी life cycle होती है वह हम देखेंगे single thread, multi thread इस सब चीजे क्या होती है अब भी आपको बिल्कूल tension लेने की जोगत नहीं है because यह आपका new syllabus है तो हम पूरा easiest way में आपको explain करेंगे one thing easiest way में आपका expression रहेगा second thing free of course आपकी playlist रहेगी है आपको कोई भी charge इसमें playlist के लिए even नहीं देना third आपकी lecture wise playlist रहेगी है because यह काफी length ही है असले बस तो इसका one shot अभी possible नहीं है at the end हम जलू try करेंगे तो lecture wise रहेगी and approach 10 8 to 10 lecture रहेंगे one unit के तो try करेंगे easiest way मैं explain करने की अब बात करता हूँ मैं third unit की तो third unit में Java की new features जो add हुए है because अभी आपको recent scenario बता हूँ तो मैं जो main work करता हूँ मैं Java पर ही करता हूँ मैंने जो अपना AKT University का BT का project बनाया वो भी मैंने Java पर ही बनाया था and one more thing Java से मैंने main DSA कर रहा है तो Java के new features जो add हूँ है because बीच में Java थी वो obsolete हो गई थी थी थोड़ी सी पुरानी हो गई थी क्योंकि इसमें new features नहीं थे बट अभी two to three years में हैं दोबारा उसमें new features add करें गए हैं तो जो जो new features add कि आपको पता है new flavors है up to date flavors है तो वो सारे new features जैसे कि Java का module system switch expression sealed classes यह सब चीज़ हम थर्ड उनिट में पढ़ेंगे and हम यह भी देखेंगे कि new features को जावा प्रोग्राम में बिल्ड करने के लिए कैसे apply कर सकते हैं अब बात करूं में फोर्थ उनिट की तो फोर्थ उनिट में हम पढ़ेंगे Java collection framework basically framework कैसे में पाल्ट रहने वाला hash set link has set sort set यह सब चीज़े हम पढ़ेंगे tree set map interface basically analyze करेंगे कि Java programs को collection framework के साथ कैसे यूज करा जाता है and last unit आपकी है पूरी spring framework को spring boot के उपर dependent है तो इसमें हम test web or restful web services with spring boot using spring framework concept यह सब पढ़ेंगे तो अभी आपको attention लेनी जहत नहीं है इसमें क्या-क्या APIs है application programming interface has full and web socket servers यह सब पढ़ना है आपको easy way में explain करेंगे and one more thing इसके notes जो है वो आपको description box में मिल जाएंगे and अगर still आपको reference book इसके पढ़नी है तो यह reference book है best book harvards की है java the complete reference mack grow hill education publication वाकी इन बुक्स का भी नाम है इसमें spring boot का java black book है programming in java है mack grow hills की यह भी काफी famous है publication एक जावा की beginner guide और एकल प्रेस एंड यह so these are the reference book but अगर आप मेरी lecture videos देखेंगे फूरी playlist एक बार देखेंगे notes को refer करेंगे तो आपको इनकी कोई जड़त नहीं पड़ेगी because यह जो syllabus है आपका किसी एक book में से नहीं है थोड़ा थोड़ा हर book में से और जो मेरे syllabus के according जो मैंने notes बनाये वह आपको प्लस curated notes मिल रहे होंगे तो आपको कुछ भी extra पढ़ने की जड़त नहीं पड़ेगी कुछ भी कम पढ़ने की जड़त नहीं पड़ेगी एक बार मैं आपको notes भी दिखा दू unit no.1 के so काफी easy way में मैंने animations को use करके जितने भी pictures हैं वीडियोस हैं उनको यूज करके काफी interesting storytelling करके history यह सब आपको पढ़ाया तो उसके लिए आपको playlist को save करना पड़ेगा चैनल को subscribe करना पड़ेगा still कोई doubt है तो आप मेरे वीडियो के comment box में लेख सकते हैं मैं उसका reply करने कुछ करूंगा और सो अब मैं चीज़ों conclude करता हूं सो उप्स आपका subject का नेम है object oriented programming with java btec का second year का force m का subject है and mandatory subject है optional नहीं है सबको पढ़ना पड़ता है subject code bcs403 csit और जितनी भी उसकी allied branches हैं उन सबको पढ़ना है basically oops का concept पढ़ेंगे इसमें हम इनके pillars होते हैं और java की बारे में थ्री टैप्स की जावा की flavors होते हैं उनको हम अच्छे से देखेंगे and basically specifications होते है थ्री टाइप के j2se, j2e, j2me इनको core में advanced में अच्छे से पढ़ेंगे बाकी यह आपका syllabus है and thank you for watching the video and don't forget to like still कोई doubt हो आपको तो comment कर सकते हैं वीडियो को अपने दोस्तों आप शेर करें and चल को subscribe करना ना भूले thank you so much